Welcome back to our channel ship and cruise life. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Exit Exam के बारे में। तो जैसे आपने अपना e learning और क्लासेस कंप्लीट कर ली, उसके बाद आपको Exit Exam देना है। तो DG Shipping की साइट में जाके आपको एक ऑप्शन आएगा Exit Exam का, उसमें आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप उसको ओपन करेंगे Exit Exam की साइट को, आपके सामने एक इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। तो इसमें देखिए आपको स्टूडेंट लॉगिन, यहाँ पे आपको अपना इंडोस नंबर डालना है, ठीक है। अपना इंडोस नंबर डाल के आपको लॉगिन करना है। तो चलो इसमें मैं अपना इंडोस नंबर डालता हूँ और इसको लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पे हम अपना इंडोस नंबर डाल के लॉगिन कर चुके हैं। सक्सेस करके आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे रेड कलर का जो ओके आ रहा है, इसको हमने ओके को ओके कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट जो पेज आपके सामने खुलेगा वो कुछ इस तरह का। इसमें देखिए आपको माई प्रोफाइल, तो इसमें प्रोफाइल आ रही है, उसमें आपका फर्स्ट आपका name, mobile number, email ID और इंडोस नंबर आपको शो कर रहा होगा यहाँ पे। और साइड में आपको फॉलो दिस इंस्ट्रक्शंस करके आ रहा होगा, आपको इंस्ट्रक्शंस पढ़ लेने हैं। और इसमें आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा होगा जो ब्लिंक कर रहा है यहाँ पे कोने में आपको दिख रहा होगा डाउनलोड करके, जो ब्लिंक कर रहा है। यहाँ से आपने एक फ़ाइल डाउनलोड कर लेनी है, इसमें क्लिक करके फ़ाइल डाउनलोड कर लेनी है। तो चलो इसमें क्लिक करते हैं। और जैसा आप दिख रहा होगा स्क्रीन पे आपको लेफ्ट साइड में नीचे यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो रही है। इसके डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको इस फाइल को ओपन कर लेना है। तो जैसे आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने ब्लैक कलर की एक स्क्रीन ओपन जाएगी। इस स्क्रीन में आपने अपना इंडोस नंबर डालना है और उसके बाद इंटर करना है। तो चलो इंटर करते हैं। तो नेक्स्ट आपके सामने इस तरह का कुछ ओपन हो जाएगा, बट इसको आपने कट करना है और यहाँ से बैक जाना है, ठीक है। तो यहाँ से बैक चलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट दोबारा से आपको आपका प्रोफाइल यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। और नीचे आपको सारे ऊपर ऑप्शंस आपको आ रहे होंगे। यहाँ पे सिक्स आपको दिख रहा होगा, रिफ्रेश करके दिख रहा होगा ब्लू कलर का बटन, इसको आपने रिफ्रेश कर लेना है यहाँ से। तो यहाँ से जैसे आप रिफ्रेश करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको दोबारा से आपका प्रोफाइल और कोर्स डिटेल आ गई होगी। यहाँ पे प्रोफाइल में आपको सब दिख रहा होगा, आपका name, mobile, email ID, phone number. और यहाँ पे कोर्स डिटेल देखिए, कोर्स नेम आ रहा होगा crowd management, passenger safety and passenger training, safety training. तो जो भी आपका कोर्स होगा या आपके दो तीन जो भी आपने किए हैं सब आ रहे होंगे। अगर आपका एक ही है तो यहाँ पे आपको शो कर रहे होंगे। तो आपको जिसका Exit Exam देना है, तो जैसे यहाँ पे आपको पॉइंट आ रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद टेक टेस्ट में क्लिक करना है। तो जैसे आप टेक टेस्ट में क्लिक करेंगे उसके बाद आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आपको इंस्ट्रक्शंस आ रहे हैं, जैसे थर्टी क्वेश्चंस, थर्टी मिनट टाइमिंग है और पासिंग मार्क आपको फिफ्टीन लाना है, फिफ्टी परसेंट पासिंग मार्क है। ये सारे आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं। यहाँ पे आपको प्रोसीड टेस्ट कर लेना है इसके बाद, ठीक है। प्रोसीड टेस्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए प्रोसेस टेस्ट करने का आपका वेब कैम ओपन हो जाएगा, आपको अपना वेब कैम अलाउ कर लेना है, ठीक है ना, उसको परमिशन देनी है। उसके बाद वेब कैम ओपन हो जाएगा, ऊपर देखेंगे आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस आ रहे होंगे आपके यहाँ पे, और यहाँ पे आपका पिक्चर दिख रहा होगा। मैंने अपना पिक्चर हाइड किया है, आपको वहाँ वाइट वाइट दिख रहा होगा, बट आपको आपका यहाँ पे पिक्चर दिखेगा। और यहाँ पे ऑप्शन है, आपको इसको टिक कर लेना है, दोनों को इसको डन कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस आपको होंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएगा click here for your your photo, ठीक है। यहाँ पे आपने क्लिक करना है तो जो बगल में आपको एक खाली जगह दिख रही है वाइट वाली, इसमें आपका पिक्चर आ जाएगा। उसके बाद आपने इसको डन कर लेना है, नेक्स्ट कर लेना है। तो जैसे ही आपका पिक्चर और ये सब कुछ डन हो जाएगा, ठीक है ना, ये डन होने के बाद आपका अपने यहाँ पे पिक्चर आ जाएगा। उसके बाद आपने डन करना है, नेक्स्ट आपका जो है आपका टेस्ट चालू हो जाएगा उसके बाद। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से आपको थर्टी मिनट्स का को है और आपको थर्टी क्वेश्चंस आएंगे, इस तरह के ऑप्शनल क्वेश्चन रहेगा। और आपको अपना मुंडी इधर उधर नहीं करना है, अपना फेस इधर उधर नहीं करना है, ठीक है। फेस इधर थर्टी मिनट्स को आपको इसमें ऑप्शनल है, आपको इसको देना है। पंद्रह आपका पासिंग मार्क है इसमें, ठीक है। और फेस इधर उधर नहीं करना है आपको। तो जैसे ही आपका ये थर्टी मिनट्स का क्वेश्चन, आपका थर्टी क्वेश्चन डन हो जाएंगे, आपका यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा। जैसे मेरा रिजल्ट है, रिजल्ट पास करके यहाँ पे आपको दिख रहा होगा और ऊपर डिटेल आ रही होंगी सब, ठीक है। ऐसा आपको यहाँ पे आ। तो अभी इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like share comment and subscribe जरूर करें। And thanks for watching, see you in next video.